नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है चौदह अक्टूबर, शनिवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पी ट्वेंटी के प्रतिनिधियों से अगले वर्ष होने वाले आम चुनाव को देखने के लिए निमंत्रित करते हुए शुक्रवार को कहा कि इस चुनाव में 100 करोड़ मतदाता मतदान करने जा रहे हैं। प्रधानमंत्री ने शुक्रवार को यशोभूमि कन्वेंशन सेंटर में जी ट्वेंटी देशों के संसदीय अध्यक्षों के नौवें पी ट्वेंटी सम्मेलन का औपचारिक शुभारंभ करते हुए कहा, मैं पी ट्वेंटी सम्मेलन में आए आप सभी प्रतिनिधियों को अगले वर्ष होने वाले आम चुनाव को देखने के लिए अग्रिम निमंत्रण देता हूँ। भारत को आपको एक बार फिर मेजबानी करने में बहुत खुशी होगी। पीएम मोदी ने कहा कि समय के साथ भारत की संसदीय प्रक्रियाओं में निरंतर सुधार हुआ है। ये प्रक्रियाएं और सशक्त हुई हैं। भारत में लोग आम चुनाव को सबसे बड़ा पर्व मानते हैं। राजस्थान विधानसभा चुनाव हेतु गठित कांग्रेस की प्रदेश इलेक्शन कमेटी की महत्वपूर्ण बैठक शुक्रवार शाम पाँच बजे राजस्थान प्रदेश कांग्रेस कमेटी के वॉर रूम में प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा की अध्यक्षता में हुई। बैठक में मुख्यमंत्री ashok gehlot सहित समिति के सभी सदस्य शामिल हुए। गोविंद सिंह डोटासरा ने पत्रकारों से बातचीत में प्रत्याशियों के चयन से संबंधित प्रक्रिया की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस चुनाव समिति की बैठक में विस्तार से चर्चा हुई। हमारे तीन हजार से अधिक आवेदन जो आए थे, हमने पहली बार जिला कांग्रेस कमेटी और लोग से पैनल मांगे थे। प्रदेश इलेक्शन कमेटी के जो सदस्य हैं उन सभी को भी एक दो जिलों में भेजा गया था। उन्होंने महत्वपूर्ण कार्यकर्ताओं से चर्चा करके अपना पैनल दिया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने सिख समुदाय की सराहना करते हुए कहा है कि देश के लिए सिख गुरुओं के योगदान को हजारों वर्षों तक चुकाया नहीं जा सकता। उन्होंने कहा, चाहे भारत का स्वतंत्रता संग्राम हो, मुगलों के खिलाफ लड़ाई हो या अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई, विभाजन हो या देश के लिए बलिदान, सिख समुदाय हमेशा नंबर एक पर रहा है। शाह शुक्रवार को दिल्ली सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी द्वारा दिल्ली में आयोजित अभिनंदन कार्यक्रम में शामिल हुए। उन्होंने कहा कि आज पूरी दुनिया गुरु नानक देव द्वारा उस समय दी गई शिक्षाओं का पालन कर रही है जब सभी धर्म अपने अपने संप्रदाय के लिए लड़ रहे थे। राजस्थान लोक सेवा आयोग में हाल ही में नियुक्त किए गए कर्नल केसरी सिंह को लेकर छिड़े विवाद पर मुख्यमंत्री ashok gehlot का बड़ा बयान सामने आया है। सीएम गहलोत ने शुक्रवार को सोशल मीडिया एक्स पर लिखा कि एक तरफ हमारी सरकार ने तीन लाख भर्ती निकालने का ऐतिहासिक कार्य किया जो शायद देश में सर्वाधिक है, दूसरी तरफ पेपर लीक की कुछ घटनाएं सामने आई। अधिकांश राज्यों में ऐसी ही स्थिति बनी हुई है। आर्मी और जुडिशरी तक में पेपर लीक हो गए हैं। ये सोचकर सरकार ने प्रयास किया कि आर्मी बैकग्राउंड के अधिकारियों को राजस्थान लोक सेवा आयोग और राजस्थान अधीनस्थ सेवा बोर्ड जैसी संस्थाओं में स्थान दिया जाए, जिससे इन संस्थाओं की विश्वसनीयता कायम रहे। हाल ही में सरकार ने आरएसएसबी के अध्यक्ष के रूप में मेजर जनरल आलोक राज एवं आरपीएससी में सदस्य के रूप में कर्नल केसरी सिंह की नियुक्ति की सिफारिश की थी। इन दोनों ने ना तो अप्लाई किया और ना ही इनकी कोई सिफारिश आई। इनकी सैंतीस साल और बीस साल की सैन्य सेवाओं को देखते हुए इनको नियुक्त किया गया।
राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी की तरफ से जारी उम्मीदवारों की पहली लिस्ट में इकतालीस सीटों के लिए नामों की घोषणा के बाद से vasundhara raje के वफादार विरोध जता रहे हैं, लेकिन vasundhara raje शांत हैं। टिकट किसे मिलनी है और किसे नहीं, ये अब की बार पूरी तरह से केंद्रीय नेतृत्व तय कर रहा है। हालांकि इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि कुछ सीटों पर जरूर प्रदेश के शीर्ष नेताओं की पसंद का ख्याल रखा जाएगा। वैसे पिछली बार के आंकड़ों को देखें तो बीजेपी की जारी लिस्ट, इस पहली लिस्ट में ज्यादातर वो सीटें हैं जो बीजेपी हारी थी। भारत और पाकिस्तान के बीच आज 14 अक्टूबर को अहमदाबाद के मोटेरा स्थित नरेंद्र मोदी स्टेडियम में मैच है। इसके मद्देनजर पूरे शहर में सुरक्षा व्यवस्था चुस्त दुरुस्त कर दी गई है। स्टेडियम के अलावा शहर के संवेदनशील इलाकों में भी एसआरपी समेत अलग-अलग फोर्स की तैनाती की गई है। हाल ही में भारत पाकिस्तान मैच के दौरान गड़बड़ी फैलाने के ईमेल आए थे, इसलिए सुरक्षा के मद्देनजर अहमदाबाद पुलिस कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। किसी भी हमले की स्थिति से निपटने के लिए अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में एनएसजी की एंटी ड्रोन ऑपरेट करने वाली हिट टीम भी तैनात की गई है। राजस्थान निर्वाचन विभाग के निर्देश पर कार्मिक विभाग ने एक आईएएस अधिकारी व पांच आईपीएस अधिकारियों के तबादले कर दिए हैं। इन तबादलों में भरतपुर को नया जिला कलेक्टर मिल गया है। आईएएस अविचल चतुर्वेदी भरतपुर के नए जिला कलेक्टर होंगे। इसके अलावा निर्वाचन विभाग ने दो जिलों में पुलिस अधीक्षकों को बदल दिया है। वहीं तीन जिलों में खाली चल रहे पदों पर पुलिस अधीक्षकों की नियुक्ति भी की गई है। डॉक्टर राजीव पचार को हनुमानगढ़, योगेश दाधीच को भिवाड़ी, आलोक श्रीवास्तव को डीडवाना कुचामन, शांतनु कुमार सिंह को जयपुर ग्रामीण, प्रवीण नायक नूनावत को चूरू एसपी लगाया गया है। सभी अधिकारियों को नई जगह पर कार्यभार ग्रहण करने के निर्देश भी दिए गए हैं। राजस्थान में भाजपा प्रत्याशियों की दूसरी सूची को लेकर दिल्ली में सरगर्मियां तेज हो गई है। टिकट के लिए दावेदार जुटे हैं। चयन को लेकर आज शनिवार को दिल्ली में कोर कमेटी की बैठक होगी। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की अध्यक्षता में राजस्थान कोर कमेटी की बैठक होगी। bikaner से करीब 18 किलोमीटर दूर स्थित रायसर डेजर्ट में पर्यटकों को लुभाने के लिए हर साल नवाचार होता है। यूं तो धोरों पर अक्सर जीप और गाड़ियों का रोमांच देखने को मिलता था। शाम ढलने के साथ ही धोरों पर डेजर्ट कैंपों में बड़ी संख्या में पर्यटक लुत्फ उठाने के लिए पहुंच जाते हैं। इस साल यहां पैरासेलिंग का रोमांच पर्यटकों के सिर चढ़कर बोल रहा है। इसके शुरू होने के साथ ही लोग लुत्फ उठाने के लिए रायसर पहुंच रहे हैं। पिछले कुछ सालों की बात करें तो रायसर डेजर्ट जैसलमेर के सम की तर्ज पर तेजी से विकसित हो रहा है। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने किसानों से कृषि उत्पादों के बाजार से जुड़ने का आह्वान करते हुए शुक्रवार को कहा कि कृषक समाज देश की अर्थव्यवस्था की रीढ़ है। धनखड़ ने शुक्रवार को उनसे मिलने के लिए आए हरियाणा के किसानों को संबोधित करते हुए कहा कि जब किसान हंसता है तो पूरा देश हंसता है और सभी वर्गों में खुशहाली आती है। उन्होंने कहा कि किसानों को कृषि उत्पादों के व्यापार में आगे आना चाहिए। कृषि उत्पादों का व्यापार दुनिया में बहुत बड़ा है। उपराष्ट्रपति ने किसानों से मूल्य संवर्धन और किसान उत्पादक संगठन के गठन पर जोर देने को कहा।
आगामी त्योहारी सीजन को देखते हुए सवाई माधोपुर हेल्थ डिपार्टमेंट की खाद्य सुरक्षा टीम पूरी तरह से सक्रिय है। Sawai Madhopur CMHO doctor Dharam Singh Meena, CO Manish Meena और क्यूआरटी टीम व खाद्य सुरक्षा टीम के साथ दोपहर सवाई माधोपुर के बजरिया में लालसोट बस स्टैंड पहुंचे, जहां उन्होंने करीब आधा दर्जन दुकानों पर छापेमार कार्रवाई की। ईडी ने राजस्थान के जयपुर, जोधपुर एवं डूंगरपुर जिले में कई स्थानों पर कार्यवाही की है। जानकारी के अनुसार ईडी की डूंगरपुर जिले के सागवाड़ा में कांग्रेसी नेता दिनेश खोडनिया और उनके एक रिश्तेदार के घर पर यह कार्रवाई की गई है। ईडी की टीम सीआरपीएफ के जवानों के साथ सुबह जल्दी ही डूंगरपुर जिले के सागवाड़ा पुराने शहर में श्री खोडनिया के घर तथा दूसरी टीम ने पुनर्वास कॉलोनी में श्री खोडनिया के रिश्तेदार अशोक जैन के घर पर यह कार्रवाई की। ईडी ने जयपुर और जोधपुर में भी छापे की कार्रवाई की है। राजस्थान विधानसभा चुनाव आचार संहिता लगने के बाद अलवर जिले में 550 लाइसेंसी हथियार जमा हो चुके हैं। पुराने जिले के हिसाब से कुल 1975 हथियार हैं। अब नए जिलों के अनुसार अलवर जिले में 1550 लाइसेंसी हथियार हैं, जिनमें से 550 जमा हो चुके हैं। आगामी सात दिन में हथियार जमा हो जाएंगे ताकि विधानसभा चुनाव बेखौफ कराया जा सके। हथियारों के डर से वोटर्स को नहीं डराया जा सके। ये जानकारी अलवर एसपी आनंद शर्मा ने दी। करौली में आगामी विधानसभा चुनाव के दौरान जिले में मतदान केंद्रों पर होने वाली वेबकास्टिंग और आईटी की तैयारी को लेकर कलेक्ट्रेट स्थित सूचना केंद्र टाउन हॉल में एक दिवसीय प्रशिक्षण का आयोजन किया गया। प्रशिक्षण में वेबकास्टिंग और आईटी से जुड़े कर्मचारी और टेक्नीशियन शामिल हुए। जिला सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के संयुक्त निदेशक विनोद मीणा और दक्ष प्रशिक्षकों ने प्रशिक्षण दिया। डूंगरपुर जिले में चिकित्सा विभाग में व्यवस्थाएं मनमर्जी से चल रही हैं। ताजा मामला मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के कार्यालय नियंत्रण कक्ष से जुड़ा हुआ है। यहां तीन शिफ्ट में 24 घंटों के लिए कार्मिक की ड्यूटी तो लगा रखी है, लेकिन नियंत्रण कक्ष का जो नंबर कार्यालय में चस्पा कर रखा है वो ही बंद है। ऐसे में व्यवस्थाओं पर सवाल खड़ा हो रहा है। उल्लेखनीय है कि नियंत्रण कक्ष पर जिले भर में स्वास्थ्य विभाग से जुड़ी समस्याओं एवं जानकारी देने के लिहाज से स्थापित कर रखा है। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।